हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक इस वीडियो में मैं आपको दिखाने जा रहा हूं बेजिक इनिशल सेटप अपने मैक बूक प्रो का किस तरह से करते हैं यह है मैक बूक प्रो 14 इंच 2021 का मॉडल विद M1 प्रो चिप 1TB SSD और 10 कोर सीप्यों 10 कोर 16 कोर जीप्यों इसका उन्वक्सिंग का वीडियो मैंने अल्रडी बना लिया उसका लिंक में उपर भी दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में अगर आप आप देखना चाहते हैं अब हम देखते हैं इसके इनिशल सेटप करने के दो में तरीके हैं एक तो हैं आप फूरा एक फ्रेश सेटप करें दूसरा होता है बैकप में से मैटक मेंसे रिष्टोर करें या अतने दूसरे मीख्बूक में से इसको कॉपी करें it to. पर मैं ऐसा कुछ नहीं करना चाहता है कि दूसरे MacBook में से, क्योंकि मेरा जो दूसरा MacBook है, it is Intel based, और ये मेरा M1 based है, तो मैं इसलिए कुछ भी, कोई भी software, कोई भी data, अपने पुराने MacBook में से इसमें copy नहीं करना चाहता है, खाली जो मेरी files और projects होगे रहा हूँ, वो मेरा iCloud या इसे हम copy नहीं करना है, कोई software होगे रहा, तो जैसे है आप start करेंगे, या अपका ऐसा language का screen आएगा, उसमें language अपने select करेंगे, नीचे arrow पे click कर देजे, फिर अपना country select करना है, इंडिया है मेरा तो है इंडिया, ठीक है, यह सब कुछ सही है, यह accessibility, तो accessibility का कोई issue नहीं है, त जिसको अगा कैसी को है, जिनको कोई special requirement है, तो they can set it up right from here, यह बहुत अच्छी चीच करी आपने, starting में ही दे देता है, अब यह wifi के मेरे details मांग रहा है, तो वह मैं enter कर देता हूँ, ओके, finally हो गया, यह पता नहीं क्यों error दे रहा था, data and privacy, ठीक है, bit by, अब यह पूछना, migration assistant, जो मैंना आपको बताया है, कि मैं कोई कहीं सा migrate निकर रहा हूँ data, मैं उसको as a fresh new laptop, brand new macbook setup करना चाहता हूँ, ताकि सारे इसमा optimized software में install कर शकूँ, तो not now, अभी मुझ से मेरा apple ID मा एंटर कर देता हूँ, okay, अब मैंने अपना apple ID डाल दिया है, तो it will pop, अभी यह two factor authentication के लिए, इसमेरे mobile पर अगरा पर सप्टर कोड भीजा है, तो मैं इसको उदर से अप्रूब करता हूँ, hello, और जो कोड आया हो एंटर कर देता हूँ, तो अब finally मेरा iCloud account इसमें login हो गया है, मैंने two factor authentication enable करा हूँ है अपने iCloud account में, तो इसलिए उसका second two factor authentication code है, वो मेरे iPhone, iPad सब जगह उसका pop-up आता है, मैं कहीं से भी उसका approve कर सकता हूँ, और उसका code इदर type कर दिया मैं, और अभी यह finally login हो रहा है, तो अब इदर terms and conditions iCloud की agree करान जो मैं को इदर local में use करूंगा login के लिए, और यह allow my Apple ID to reset password, यह इसलिए कि अगर by chance हम अपने computer Mac का password भूल जाए, तो भी हम इससे reset कर सकते हैं, अगर Apple ID को use करके हम अपना use कर सकते हैं, मैं at least recommend करता हूँ, we should enable it, ताकि अगर by chance आप भूल जाए तो आपका data आप नहीं जाए, आप उसको अभी भी Apple ID के थरू, forgot password के थरू, आप उसको restore कर सकते हैं, अभी account create कर रहा है, अब iCloud को setup हो गया है, तो उसके बाद अभी मुझसे मेरा find my का setup कर रहा है, find my allows you to locate this Mac on map, by chance अगर आप नहीं अपना Mac भूल गया है, कि traveling में खो गया है, यह कोई चोरी कर लेता है, तो अगर find my अपने enable कर दी है, अपने Mac में, Macbook पूले, तो फिर कोई आपका data सबसे में निका सकता, आप उसको remotely बैटके lock कर सकते हो, remotely wipe कर सकते हो, और basically, Macbook उसके लिए useless होगा, unless and until आप इसको खुद करें, अपने iCloud account से उसको निकाल दे, तो यह हरदा enable करे find my, continue, make this your new Mac, तो location services म on रखना हो, device analytics, यह मैं देखता हूँ, ऐसा को तो off कर दूँगा, app analytics, Siri on है, अभी मैं जो default है वो रखना हूँ, अभी मेरे को touch ID setup करने को कह रहा है, touch ID है कि मैं को बार-बार login करना, पुछ भी करना हो, तो मैं खाली यह जो button है था touch ID का, fingerprint, उससे मैं कर सकता हूँ, तो यह से fingerprint touch करने को बोल रहा है, यह देखें, लिफ्ट, बार-बार लिफ्ट कराने को कहा रहा है, login होगेरा मैं easily कर सकता हूँ, just with my finger, okay, now, अब edges करनी है, मेरे को मेरी, touch ID is ready, okay, मेरा already, जो core i9 वायला Macbook है, वो already उसका same host name है, तो इसलिए इसका host name चेंज करेंगे, दोनों same land पर है, okay, no problem, so, अब मेरा basic setup कंपलेट हो गया Macbook का, अब इसके अंदर में कोई भी software download करना, कुछ भी install करना, वो मेरे तासा कर सकता हूँ, मेरा iCloud account link up हो गया है, तो देखें, और अब यह पूछ रहा है, calendar would like to use your current location, okay, मैं allow करना चाहता हूँ, तो calendar services use करेगी, फिर अब इसके नहीं को, अब मैं अपने ही साथ इसको पूरा customize कर सकता हूँ, जो भी में को changes करना है, अब app store के अंदर से मैंने जो भी software download खरीदे हुए, उन सब को मैं इसके डाउनलोड कर सकता हूँ, वापिस से, तो जैसे मैंने final cut pro है, सबसे पहले तो वही करता हूँ, क्योंकि editing मेरे को अब इसी के उपर करनी है, ये वीडियो भी मैं इसी के उपर edit करूँ गा, यह सबसे वहले sign in करना पड़ेगा, जो अपने जो iCloud account है उससे ही इसके अंदर app store में login करना है, अब ये final cut pro देखिए, अब मैंने signing कर लिया, तो अब मैं को payment के लिए नहीं बोल रहा है, direct download का link आ गया, तो मैं अब इसको इसके पर install करहूँ, और अब मैं ये जो इदने इनर install करहूँ, it will download and install M1 Optimize, अब जो ARM architecture के लिए Apple ने optimize करा है सारे software इसको, वो optimize version download होगा, अगर मैं उसको copy कर लेता है direct, मनो migration assistant यूज़ करता है, तो वो Intel version वाला आता है, तो उसके नहीं पर performance नहीं मिलता है, अब ये मेरे सारे notes जो पहले के थे, वो सारे इसमें अपना पा जाएंगे, अब मेरे दूसरे system के अपर से भी, और इसलिए अब ये सारे software में अलग-अलग install कर सकता हूँ, तो वो अब एक-एक software का तो इसको भी वीडियो के बताना पॉसिबल नहीं, अब मेरा तो डेटा अलग जारता सारा iCloud या OneDrive के उपर है, तो मैं बस OneDrive और iCloud इंस्टार के उपर से करूँ गा, तो मेरा सारा data आ जाएगा, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करिए, कोई क्वेरी हो है तो कमेंट से बताइए, चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर अपी तक नहीं कर रहा है तो, I hope you like the video, thank you, have a great day, bye-bye.